सो गाइस, BASIC SCIENCE एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें बहुत सारे बच्चे इसको बहुत हल्के में लेते हैं और जब रिजल्ट आता है ना तो ये सब्जेक्ट उनको हल्का कर देता है, बहुत बुरी तरह से हल्का करता है। तो भाई इसीलिए जो चीज़ें इसके अंदर बताऊंगा, एक एक पॉइंट को अगर आपने ध्यान से सुना तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा चीज़ों को करने में और कम टाइम में करने में बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। इसलिए मेरी एक एक बातों को बहुत ध्यान से सुनना। सबसे पहली बात तो ये बताना चाहूँगा कि मैंने ऑलरेडी फिजिक्स के बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी बना के रखी है आपके चैप्टर से रिलेटेड, यूनिट से रिलेटेड, तो वो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। बट गाइस ये वीडियो देखने के बाद वो तब देखने जाना, क्योंकि ये देखोगे तो इसके अंदर मैं बताऊंगा कि आपको कैसे कैसे क्या क्या करना है, कैसे कैसे चीज़ों को समझना है। इसलिए ये वीडियो पूरा देखना, देन इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाला है, उसको सभी जगह तक शेयर कर देना। और गाइज अगर आपको चाहिए कि मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों का अलग-अलग उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें आपको बताऊं जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो, तो इस वीडियो का टारगेट लाइक वन के रखता हूं एंड फाइव हंड्रेड कमेंट का। इससे मुझे लगेगा कि आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो इन सब्जेक्ट के लिए। अब देखो गाइस, सबसे पहली बात तो ये, हाँ एक चीज़ और, एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि एक दो लोगों का ऐसा था कि नहीं सर, सर सच में सर ये होगा, सर ये आएगा, ये होगा। तो फाइनली सी एस में तो हमारा धमाका था, ओके, बेसिक मैथमेटिक्स में हमारा नेक्स्ट धमाका था, और बाद में जैसी पेपर आया तो वो जो धमाका हमने दिखाया लाइव सेशन में जाके आप देख सकते हो। और ये एक दो सालों की मेहनत, इतने सालों से हम पढ़ा रहे हैं। इवन आपको राहुल सर के बारे में पता है कि उन्होंने इसी सेक्टर में टॉप, इंजीनियरिंग सेक्टर में टॉप किया है। तो जिन बच्चों ने हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो किया, जिन बच्चों ने हमारे क्रैश कोर्स के लिए, तो उनके तो नेक्स्ट मजे, अगर उनको कुछ भी नहीं आता था फिर भी उन्होंने आठ दिन के अंदर, आठ दिन के अंदर इस नेक्स्ट लेवल का मेहनत किया। देखो अगर इंजीनियरिंग या डिप्लोमा में कोई टॉपिक बता देना तो भी बड़ी, बहुत बड़ी बात होती है, पर यहाँ टॉपिक के साथ तो बहुत सारे क्वेश्चन भी सेम टू सेम मैच कर गए, और ये हमने प्रूफ के साथ दिया, जो कि हमें जरूरत नहीं पड़ती है, बट फिर भी चलो मतलब चलो पहली बार है तो हम बता ही देते हैं। तो लाइव सेशन में आप जाके देख सकते हो प्रूफ के साथ हमारे उसका, हमारे ऐप में जो हमने पढ़ाया था और उसके अंदर जो क्वेश्चन पढ़ाया था हमने प्रूफ दिया है, तो जाके एक बार जरूर देख लेना। उन दो चार लोगों को देख, दिखाना बहुत जरूरी है जो बहुत ज़्यादा ढिंढोरा पीट रहे थे, वो उनको दिखा देना, देना, भेज देना। और गाइस नेक्स्ट एम टू का सेशन आपके कॉलेज खुलने के दो तीन दिनों के बाद हमारे ऐप पे स्टार्ट हो जाएगा और बहुत सिस्टमेटिक वे में ख़त्म करवाया जाएगा। जिस तरह से बहुत सारे बच्चों का पेपर हार्ड गया, हार्ड गया, हार्ड गया, तो भाई अगर नेक्स्ट सेमेस्टर भी ऐसा हाल हो जाएगा ना तो बहुत बुरा हाल हो जाएगा डिप्लोमा है। इससे अच्छा है कि अपनी सीट फटाफट बुक कर लो कि सीट बहुत बहुत ही कम बची हुई है, और बाद में आप मुझे कॉल करोगे तो मैं चाह के भी कुछ नहीं कर पाऊंगा। वहाँ तीन सेक्शन बना है, अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा तो ये देखो नंबर चल रहा है, इस नंबर पे कॉल करो, नंबर पे कॉल करके अपनी सीट फटाफट बुक कर लो और ऐप डाउनलोड करके। अब बात करते हैं BASIC SCIENCE। BASIC SCIENCE अगर मैं गाइस आपको बताऊं तो इसके अंदर फिजिक्स और केमिस्ट्री के एमसीक्यू आते हैं, थर्टी फाइव मार्क्स, थर्टी फाइव मार्क्स के एमसीक्यू आते हैं। अब बच्चों को एमसीक्यू का नाम सुनते ही ना, अरे भाई तेरे को टेंशन नहीं, नहीं एमसीक्यू है ना, कहीं से किसी ने सौ एमसीक्यू भेज दिए, इधर से किसी ने दो सौ एमसीक्यू भेज दिए, इधर से डेढ़ सौ एमसीक्यू भेज दिए, और हम क्या करते हैं बस वो एमसीक्यू को रीड करते हैं, हम बस उसके ऑप्शन को याद कर लेते हैं। यही तो सिस्टम में गड़बड़ हो जाता है, यही सिस्टम में गड़बड़ हो जाता है। और जो भी बच्चा ऐसा कर रहा है समझ लो उसके साथ बहुत बड़ा प्रॉब्लम होने वाला है गाइस, सबसे बड़ा प्रॉब्लम होने वाला है। मैं एक चीज़ बताऊंगा कि अगर आपको BASIC SCIENCE के अंदर अच्छा स्कोर करना है तो मैंने आप सभी को बोला था, मैंने एक डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला है। अगर आपको एमसीक्यू प्रॉपर तरीके से, एक अच्छी तरीके से हर चीज़ का आंसर लिखना है, क्योंकि जब आप, आप जब एग्जाम देने जाओगे ना एमसीक्यू का, तो आप बहुत सारी चीज़ों को लेकर कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि आप ज़रूरी नहीं कि आपने जिस तरह से पढ़ा है उसी तरह से ऑप्शन दिए रहे, जिस तरह से आपने ऑप्शन को याद किया रहे उसी तरह से ऑप्शन दिए रहे, इसीलिए आप कंफ्यूज होकर वहाँ कुछ गड़बड़ करके आ जाओगे। इसीलिए मैं आप सभी को समझाऊंगा कि जो भी आपके पास यूनिट है, मतलब फिजिक्स में जो यूनिट है, केमिस्ट्री सेक्शन में जो यूनिट है, उन सभी यूनिट के कॉन्सेप्ट को समझो, कॉन्सेप्ट को समझो। और कॉन्सेप्ट को समझने के लिए बोलोगे सर ज़्यादा टाइम तो नहीं बचा है, मैं मानता हूँ ज़्यादा टाइम नहीं बचा, पर स्पीड बढ़ा के, फिजिक्स का तो अपने पास पूरा है, तो स्पीड बढ़ा के चीज़ों को समझ सकते हो। अगर आपका कोई दोस्त है केमिस्ट्री आपको बता सकता है, समझा सकता है, तो उसको बोलो भाई फटाफट फटाफट थोड़ा बहुत इसके अंदर बता दो। एमसीक्यू रट्टा मारने के चाहिए वो आपका नेक्स्ट है। पहले जो आपका चैप्टर हुआ, आपका मान लो यूनिट एंड मेजरमेंट हो गया, तो यूनिट मेजरमेंट में आपने सभी कॉन्सेप्ट को देख लिया। कॉन्सेप्ट को देखने के बाद देन उसके रिलेटेड आपके पास कोई एमसीक्यू है तो ट्राई करो। इससे क्या होगा कि आपको कैसा भी घुमा के एमसीक्यू आएगा आप आराम से सॉल्व कर लोगे, किसी झांसे में पड़े बिना। इसलिए कॉन्सेप्ट बहुत मैटर करेगा एमसीक्यू के पेपर को निकालने के लिए। अगर आपको कोई और भी हेल्प चाहिए तो कमेंट जरूर करना गाइस, ओके। तो इसीलिए सबसे मेन फोकस होना चाहिए कॉन्सेप्ट। अब एक और चीज, बहुत सारे बच्चे देखो मैंने हमेशा बोला कॉन्फिडेंट होना सही है, पर ओवर कॉन्फिडेंट अगर हो जाओगे ना तो नैया वहीं डूबने के चांसेस भर हो जाएंगे, वहीं डूबने के चांसेस हो जाएंगे। बहुत सारे जगहों पे यूनिट वन, यूनिट मतलब यूनिट टेस्ट वन में, यूनिट टेस्ट टू में बहुत अच्छे अच्छे मार्क्स मिले। भाई इस बार आपका पेपर कौन बनाने वाला है आप सभी को पता है, तो आपकी तैयारी भी उसी लेवल की होनी चाहिए। आपने सीएस में मेहनत कर लिया, मैथ में मेहनत कर लिया, तो भाई इसमें क्यों पीछे हट रहे हो, इसमें भी अच्छा स्कोर करो और दिन रात एक करके मेहनत करो। बट सबसे पहले concept then MCQ, concept then MCQ, concept then MCQ. पहले एमसीक्यू नहीं, पहले कॉन्सेप्ट देन एमसीक्यू। पूरे चैप्टर के ओवरव्यू को समझो, उसके अंदर क्या है, क्या क्या मेन पॉइंट है, अगर उसके यूनिट क्या है, डायमेंशन क्या है, उसके अंदर किससे रिलेटेड दिया हुआ, टाइप्स क्या है, यूजर्स क्या है, एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, ये सभी चीजें आपको पता रहना चाहिए। तो पेपर बहुत आसान है, ऐसा नहीं कि आपको एमसीक्यू दे दिया तो भाई बहुत मतलब सोचो टेंथ और नाइन्थ में बच्चों को इतना एमसीक्यू नहीं आता जितना एमसीक्यू आपको साइंस, तो यहाँ तो कुछ तो लेवल बड़ा रखेंगे। एमएससी सीटी में भी एमसीक्यू आता है ना, क्यों सब पास नहीं हो जाते, क्यों बहुत अच्छा स्कोर क्यों नहीं कर लेते, रीजन होता है तरीका गलत अपनाते हैं। ओके, जो ट्वेल्थ के बाद हम इंजीनियरिंग या इसके लिए एडमिशन, इंजीनियरिंग फार्मेसी एग्रीकल्चर के एडमिशन देते हैं, वो एंट्रेंस एग्जाम एमएससी सीटी है, उसमें भी एमसीक्यू रहता है। तो सब बच्चे क्यों स्कोर नहीं करते, क्योंकि सबका तरीका गलत होता है, जिसमें से जैसे आप लोग भी वो तरीका बहुत लोग अपना रहे हो। तो प्लीज़ इस तरीके से हटो। मैं पहले ही बोलूँगा concept then MCQ, concept then MCQ, और इस तरह से अपनाओगे तो आपका आपका पास, आपका जो चैप्टर है ना वो बहुत अच्छे तक हो जाएगा, और साथ में जो आपके दिमाग में टेंशन चल रहा है ना BASIC SCIENCE को लेके, वो भी खत्म हो जाएगा। और कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करना, हम आपके सपोर्ट के लिए कंटिन्यू लगे हुए हैं। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।